हलो फ्रेंड्स वेलकम टू मैकनोटेक यूट्यूब चैनल फ्रेंड्स लास्ट वीडियो में हमने देखा था ग्राफिकल मेथड फॉर बैलेंसिंग ओफ फ्रेंड्स लास्ट प्रेंड्स लास्ट अपत Champions ग्राफिकल मेथड वाला वीडियो नहीं है नहीं देखा हो तो देख लीजिए उसके बाद ही आप ये वीडियो देखना ठीक है तो यहां पर चार प्लेन दिये हुआ है ए बी सी एंड डी चार प्लेन है ठीक है और चार अलग-अलग प्लेन यहां पर दिये हुआ है यहां पर रेफरेंस प्लेन यहां दिया हुआ है ml reference plane क्यों लेना है वो भी मैंने आपको बताया था reference plane से plane A का distance 2, 3, M और D का distance यहाँ पे दिया हुआ है यह side view में आप यहाँ पे angle जो है A plane जो है उसको as a reference consider करके यहाँ पे B, C और D का angle यहाँ पे दिया हुआ है चलो इतना हो गया अब यहाँ पे हमें क्या करना पड़ेगा submission of all the centrifugal force must be 0 and all the couple must be 0 C F H और C F V is equal to 0 यह हमने last video में भी देखा था तो सबसे पहले हम यहाँ पे couple polygon के लिए यहाँ पे table लेंगे सबसे पहले यहाँ पे plane, mass, radius, then distance from the reference plane, then angle, then couple MRL, then horizontal couple and vertical couple resolve the couple in a horizontal and resolve the couple in a vertical तो इस तरह से यह पूरा table आएगा तो plane जो है, A, L, B, C, M, D, ठीक है, 6 plane यहाँ पे बताए गया है, plane L जो है, that is reference plane फिर mass यहाँ पे दिये गया है, accordingly, M, A से M, D तक, वैसे ही यहाँ पे radius, R, A, R, L, R, B, R, C, R, M, और R, D यहाँ पे दी गई है, distance from the reference plane, याने कि यहाँ पे यह जो reference plane है, तो यह L1 इस साइड है, यह direction में है, तो हमने minus consider किया है, और यह direction में हमने plus consider किया है, तो यहाँ पे minus L1, then 0, L जो है, that is consider as a 0, reference plane जो है L, वो हमने 0 consider किया है, so 0, then L2, L3, LM, and L4, आप यहाँ पे देख सकते है, L2, L3, LM, and LD, तो उस तरह से यहाँ पे distance from the reference plane लिया है, उसके बाद angle, तो angle जो है, वो theta 1, theta L, theta 2, theta 3, theta M, and theta 4 consider किया है, फिर angle के बाद, यहाँ पे couple लिया है, ठीक है, so couple में यहाँ पे, जैसे कि हमने last time भी देखा था, ठीक है, यहाँ पे यह, minus M, A, R, A, L1 होगा, ठीक है, यह reference plane से हम consider कर रहे हैं, इसलिए reference plane में 0 होगा, then M, B, R, B, L2, यहाँ पे क्या होगा, force into distance, यानि की M, A, R, A, L1, वैसे ही M, B, R, B, into L2, M, C, R, C, L3, M, C, R, M, L, M, D, R, D, L4, इस तरह से couple होगा, अब horizontal हम अगर resolve करते हैं, तो उसका equation है, M, R, L, cos theta, M, R, L, cos theta, यह तो हमने already कई बार देख चुके हैं, और यहाँ पे है M, R, L, sin theta, ओके, जब vertical resolve करेंगे तब, तो यहाँ पे cos theta apply कर देना है, theta 1, theta 2, theta 3, theta M, and theta 4, तो और यहाँ पे sin theta 1 से, यहाँ पे sin theta 4 तक यहाँ पे apply कर देना है, तो यह पहले आपको analytical method में यह table सबसे पहले आपको बनाना है, ठीक है, और जैसे कि मैंने यहाँ पे कहा, horizontal force and vertical force must be zero summation, और यहाँ पे summation of horizontal couple and vertical couple must be zero, तो यह, इसलिए हमने यहाँ पे यह CH और CV find out किया है, ठीक है, अब यहाँ पे देख सकते हो, आप दो unknown मिल रहे हमें, एक तो है, यह M वाला, ठीक है, M, M, R, M, L, M cos theta M, और दूसरा है, M, M, R, M, L, M, sin theta M, तो यह दोनों जो है, वो unknown है, ठीक है, तो sigma CH is equal to zero, अगर हम consider करते हैं, तो हमें यहाँ पे मिलेगा, M, M, R, M, L, M cos theta M is equal to sigma CH, और sigma CV consider करते हैं, तो हमें मिलेगा, M, M, R, M, L, M, sin theta M is equal to sigma CV, ओके, तो इस तरह से हमें मिलेगा, तो अब यह जो दो equation है friends, यहाँ पे मैं round कर रहा हूँ, आपको easily समझ में आए, तो यह दोनो equation जो है, उसमें adding and squaring, समझ रहे हो, adding and squaring करना है, adding का मतलब, यहाँ पे M, M, R, M, L, M, cos theta M, ठीक है, यह add कर दिया, plus M, M, R, M, L, M, sin theta M, अब उसमें squaring करना है, यानि, यह सबका square होगा, यह सबका square होगा, और cos square theta M होगा, वैसे ही, यहाँ पे इसका square होगा, और sin square theta M होगा, okay, is equal to, is equal to, यह वाला portion आएगा, ठीक है, sigma ch square, sigma ch square, plus sigma cv square, ठीक है, अब यहाँ पे, cos square theta M, plus sin square theta M हम करेंगे, तो 1 हो जाएगा, और यह जो portion है, mm, R, M, L, M square, तो यह common निकल जाएगा, ठीक है, तो यहाँ पे, यह हमने skip किया है, और यहाँ पे directly लिखा है, mm, R, M, L, M square, is equal to, sigma ch square, plus sigma cv square, लेकिन यहाँ पे, अगर square को निकालते हैं, तो यहाँ पे क्या होगा, under root आ जाएगा, ओके, तो इस तरह से, यह equation हमने लिया है, उसके बाद, angle find करने के लिए, अब यह हमें मिल गया, mm, R, M, L, M, मिल गया हमें, उसके बाद, हमें क्या करना है, angle find करना है, तो angle कैसे find करेंगे, cv upon ch, ठीक है, is equal to, mm, R, M, L, M, sin theta M, mm, R, M, cos theta M, तो यहाँ पे यह निकल गया, और यह हो गया, 10 theta M, okay, so 10 theta M is equal to cv upon ch, तो यहाँ पे theta M is equal to, theta M is equal to 10 inverse cv upon ch करेंगे, तो हमें यहाँ पे angle मिल जाएगा, theta M का जो angle है, वो हम find out कर सकते हैं, तो basically यहाँ पे, हमें, यहाँ पे M के लिए mass मिल गया, ठीक है, M plane के लिए यहाँ पे mass मिल गया, यह unknown था हमारे लिए, तो M plane के लिए mass भी मिल गया, और यहाँ पे angle भी मिल गया, तो यह था couple polygon के लिए, ठीक है, couple polygon के लिए हमने यहाँ पे find किया यह सब, अब same analytical method में और आगे चलते हैं, तो यहाँ पे अब आएगा force polygon, ठीक है, अब जैसे graphical method में हमने क्या किया था, पहले couple polygon draw किया था, उसके बाद force polygon draw किया था, वैसे ही यहाँ पे पहले couple polygon देखा, और यहाँ पे उसके बाद force polygon यहाँ पे देखेंगे, तो force polygon के लिए मैं थोड़ा speedly जा रहा हूँ यहाँ पे, plane सब दिये हुए है, mask दिये हुए है, radius दिया हुआ है, उसके बाद यहाँ पे centrifugal force जो है, वो हमें find out करना है, m into r, तो यहाँ पे सब centrifugal force find किया है, m, a, r, m, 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 r, m यहाँ पे centrifugal force find किये है, उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हो, angle दिया हुआ है, theta 1, theta l, theta 2, theta 3, theta m, and theta 4, अब हमें क्या करना है, horizontal force and vertical force resolve करना है, so उसका equation आएगा, m, r, cos theta, m, r, sin theta, ठीके, यह बहुत बार कर चुके हैं, so m, r, r, cos theta 1, m, r, l, cos theta l, m, r, b, cos theta 2, उस तरह से यहाँ पे vertical force को अगर resolve करेंगे, तो m, r, sin theta 1, m, r, sin theta l, and m, r, d, sin theta 4, ठीक है, इस तरह से पूरा table जो है, आपको force polygon के लिए complete करना है, ठीक है, अब हमें क्या करना है, जो sigma f, h है, horizontal force is equal to 0, जब हम करेंगे, तो अब हमें यहाँ पे मिलेगा, m, r, cos theta l, is equal to f, h, and जब sigma f, is equal to 0 consider करेंगे, तब हमें मिलेगा, m, r, sin theta l, is equal to f, v, यहाँ पे जो है, यह unknown है, दोनों, इसलिए यहाँ यहाँ पे यह आएगा, दो equation आएगा, फिर जैसे हमने यहाँ पे couple polygon में देखा, उसी तरह यहाँ पे adding और squaring करना है, तो हमें यहाँ पे मिलेगा, m, r, is equal to under root sigma f, h square, plus sigma f, v, square, ठीक है, तो इस तरह से हम यहाँ पे ml, r, find out कर सकते हैं, ठीक है, तो याने की हम ml को find out कर सकते हैं, फिर उसके बाद, यहाँ पे आप देख सकते हो, fv upon fh is equal to mlrl sin theta l upon mlrl cos theta l, तो यहाँ पे 10 theta l is equal to fv upon fh होगा, यह निकल जाएगा, तो 10 theta l is equal to fv upon fh, तो theta l is equal to 10 inverse fv upon fh, तो friends, यह equation से हमें मिलेगा theta l, तो basically हमें find क्या करना था, यहाँ पे ml find करना था, mass और उसका direction theta l, ठीक है, couple polygon में हमने क्या find किया था, mm and theta m, तो यह couple polygon में हमने find किया, और यह हमने force polygon में find out किया, फिर example हम देखेंगे, उसमें आपको और ज्यादा समझ में आ रहेगा, ठीक है, तो आज के लिए इतना ही, balancing of more than one rotating mask in a multiple plane, तो friends, अगर आपको यह video अच्छा लगा, तो like कीजिए, share कीजिए and subscribe करना मत बुलिए, thank you, जय हिन, जय बारत